नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी और आप देख रहे हैं Filmy Mart. दोस्तों, जहां एक तरफ bollywood की बड़ी-बड़ी फिल्में box office पर 10-12 दिन में ही पूरी तरह से दम तोड़ गई, वहीं दूसरी तरफ Prabhas की फिल्म Kalki 2898 AD सिनेमाघरों में 42 दिन पूरे कर चुकी है और यह फिल्म अभी भी box office पर शानदार कमाई करते जा रही है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Prabhas की फिल्म Kalki के सभी लैंग्वेज के world wide box office collection के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे सुपरस्टार अजय देवगन की फिल्म auron mein kaha dum tha के 6 दिनों के टोटल box office collection, साथ ही हॉलीवुड की फिल्म Deadpool And Wolverine के 13 दिनों के टोटल box office collection के बारे में। वहीं हम बात करेंगे साउथ सुपरस्टार dhanush की फिल्म Rayaan के भी 13 दिनों के टोटल box office collection के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। साथ ही इनमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, अगर सबसे पहले हम बात करें Hollywood film Deadpool And Wolverine की, तो पिछले हफ्ते रिलीज हुई यह मार्वल यूनिवर्स की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है, जिसे इंडिया में लगभग 3000 स्क्रीन्स और 6 भाषाओं हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और इंग्लिश में रिलीज किया गया था। इस फिल्म को भी सिनेमाघरों में अब 13 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और यह मूवी इंडियन box office पर दिन पर दिन ताबड़तोड़ कमाई करते जा रही है। कमाल की बात यह है कि दोस्तों, यह फिल्म दूसरे हफ्ते के कलेक्शन इस हफ्ते रिलीज हुई bollywood की बाकी फिल्मों से ज्यादा रहे हैं। यहां तक कि इस फिल्म ने इंडियन box office पर साउथ फिल्मों को भी पीछे छोड़ दिया है। यहां दोस्तों, अगर बात करें फिल्म डेडपूल 3 के 13 दिनों के world wide box office collection के बारे में, तो बता दें कि इस फिल्म ने अपने शुरुआती 11 दिनों में इंडियन box office पर 112 करोड़ और 95 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं 12वें दिन फिल्म ने 2 करोड़ 27 लाख रुपए कमाए। बात करें आज 13वें दिन की, तो आज अभी तक जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अनुसार यह फिल्म 2 करोड़ और 10 लाख रुपए का कुल कलेक्शन करने जा रही है। और इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म का जो 13 दिनों का इंडियन box office पर नेट कलेक्शन होता है वो होता है 117 करोड़ और 32 लाख रुपए। वहीं ग्रॉस कलेक्शन होता है 140 करोड़ रुपए। बात करें फिल्म के world wide box office collection की, तो इस फिल्म का जो अभी तक का टोटल दुनिया भर से कलेक्शन होता है वो होता है 954 मिलियन डॉलर। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें इंडियन रुपीज की तो वो लगभग 8000 करोड़ रुपए होते हैं। वहीं दोस्तों, अब अगर बात करें पिछले हफ्ते रिलीज हुई dhanush की एक्शन पैक फिल्म Rayaan के बारे में, तो 90 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म को तमिल के अलावा तेलुगु और हिंदी में भी रिलीज किया गया था। इस फिल्म को सिनेमाघरों में 13 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और यह फिल्म अपने दूसरे हफ्ते में भी बढ़िया कलेक्शन करने में कामयाब रही है। बता दें कि यह फिल्म dhanush के कैरियर की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें फिल्म के total world wide box office collection के बारे में, तो फिल्म ने 11 दिनों में इंडिया से 83 करोड़ और 27 लाख रुपए का कलेक्शन किया। वहीं 12वें दिन फिल्म ने कमाई 2 करोड़ 5 लाख रुपए। बात करें आज 13वें दिन की, तो आज भी यह फिल्म 1 करोड़ 80 लाख रुपए का कलेक्शन करने जा रही है। और इसी के साथ दोस्तों, इस फिल्म का जो इंडियन box office का नेट कलेक्शन होता है वो होता है 87 करोड़ और 12 लाख रुपए का। वहीं ग्रॉस कलेक्शन होता है 103 करोड़ और 68 लाख रुपए।
बता दें कि फिल्म ने world wide box office collection पे अभी तक 141 करोड़ और 90 लाख रुपए का कुल कलेक्शन कर लिया है और इसी के साथ इस फिल्म ने सुपरहिट होने का टैग भी हासिल कर लिया। दोस्तों अब बात करें सुपरस्टार अजय देवगन की फिल्म auron mein kaha dum tha के बारे में, तो नीरज पांडे के डायरेक्शन में बनी यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी, जिस फिल्म में हमें सुपरस्टार अजय के साथ तब्बू, जिम्मी शेरगिल और शांतनु माहेश्वरी नजर आए हैं। बताते चलें कि 100 करोड़ रुपए के बजट में बनी यह फिल्म box office पर पूरी तरह से दम तोड़ चुकी है। हालांकि फिल्म को box office पर आज 6 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और कल से इस फिल्म को एक हफ्ता कंप्लीट हो जाएगा और ऐसा लग रहा है कि दूसरा हफ्ता आते आते box office के सभी सिनेमाघरों से यह फिल्म हट जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें फिल्म के 6 दिनों के टोटल box office collection की, तो इस फिल्म ने अपने शुरुआती 4 दिनों में इंडियन box office पर 7 करोड़ और 75 लाख रुपए का कुल कलेक्शन किया। वहीं पांचवें दिन फिल्म महज 95 करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रही। बात करें आज छठे दिन की, तो आज भी यह फिल्म इंडियन box office पर मात्र 80 लाख रुपए का कलेक्शन करने जा रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो 6 दिनों का नेट इंडिया कलेक्शन होता है वो होता है 9 करोड़ और 50 लाख रुपए। वहीं ग्रॉस कलेक्शन होता है 12 करोड़ और 30 लाख रुपए का। बताते चलें कि फिल्म का जो total world wide box office collection है वो अभी तक 15 करोड़ और 90 लाख रुपए का हो पाया है। जी हाँ दोस्तों, 100 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने मात्र 15 करोड़ और 90 लाख रुपए का कुल कलेक्शन किया और इसी के साथ यह फिल्म अजय देवगन की कैरियर की सबसे बड़ी डिजास्टर फिल्म बन चुकी है। वहीं दोस्तों अब बात करें इंडियन सिनेमा की साल 2024 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म kalki 2898 AD के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Nag Ashvin के डायरेक्शन में बनी यह फिल्म 27 जून को दुनिया भर के सिनेमाघरों में रिलीज की गई थी और उस लिहाज से इस फिल्म को आज box office पर 42 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और इन 42 दिनों में फिल्म ने जो कलेक्शन किया है वो पूरी तरह से ऐतिहासिक रहा है। जी हाँ दोस्तों, सुपरस्टार Prabhas की यह फिल्म आज अपने 42वें दिन भी रिकॉर्ड तोड़ कमाई करते जा रही है। बात करें फिल्म के टोटल 42 दिनों के world wide box office collection के बारे में, तो इस फिल्म ने अपने शुरुआती 40 दिनों में हिंदी भाषा से दो सौ पचानवे करोड़ और 6 लाख रुपए का कलेक्शन किया। वहीं 41वें दिन फिल्म ने 78 लाख रुपए कमाए। बात करें 42वें दिन की, तो 42वें दिन यानी आज भी यह फिल्म हिंदी भाषा से 65 लाख रुपए का कलेक्शन करने जा रही है। और इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो हिंदी भाषा का नेट इंडिया कलेक्शन होता है वो होता है दो सौ छियानवे करोड़ और उनचास लाख रुपए का। वहीं ग्रॉस कलेक्शन होता है तीन सौ बावन करोड़ और बयासी लाख रुपए। बता दें कि इस फिल्म ने ऑल इंडिया सभी भाषाओं का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो आठ सौ नवासी करोड़ और 11 लाख रुपए का होता है। वहीं फिल्म का जो टोटल 42 दिनों का world wide box office collection होता है वो होता है 1142 करोड़ और 24 लाख रुपए। देखना यह होगा कि यह फिल्म आने वाले कितने दिनों तक और ऐसे ही कलेक्शन कर पाती है। अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। साथ ही डेली box office रिपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।